So hello guys, this is Sachin Chauhan and welcome back to the another video. Guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे flash photography के बारे में। सो बेसिकली जो भी बिगनर्स हैं और वो flash photography के अंदर एंटर करना चाहते हैं या वो flash परचेज़ करना चाहते हैं या वो जानना चाहते हैं कि यार बाउंस जो करके flash जो है वो किस तरीके से यूज़ होता है। तो बेसिकली मैं बोलूँगा एक पर्टिकुलर किसी टॉपिक पे नहीं, ये बस flash के ऊपर मैं आपको कुछ photograph शो करूँगा कि flash को जब हम बाउंस यूज़ करते हैं या flash को हम जब डायरेक्ट यूज़ करते हैं तो किस तरीके से क्या फ़र्क पड़ता है आपके सब्जेक्ट पे। तो मैं इस वीडियो में एक tutorial शो करने वाला हूँ flash photography को लेके। सो बेसिकली मैं पहले अपने सब्जेक्ट की photograph क्लिक करूँगा डायरेक्ट, यानी कि इस तरीके से DIRECT FLASH मैं यूज़ करूँगा। और उसके बाद आप अगर यहाँ पे देख पा रहे हैं तो ये 45 डिग्री एंगल है, मैं इस पर शूट करूँगा। उसके बाद मैं 60 डिग्री पे शूट करूँगा और उसके बाद मैं 75 डिग्री पे शूट करूँगा और उसके बाद मैं बिल्कुल 90 यानी कि स्ट्रेट, एकदम स्ट्रेट जो है अपने flash को इस तरीके से मैं यूज़ करूँगा। सो स्ट्रेट से क्या होगा, जो लाइट है वो बाउंस होके हमारे सब्जेक्ट पे आएगी। तो मैं इन चारों तरीकों से आपको जो flash की सही photograph जो है वो क्लिक करके दिखाऊंगा इस वीडियो में। सो गाइस, अगर आप मेरे चैनल पर नहीं हुए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। So without time waste let's start the video. So guys, यहाँ पे हमारी नोनो बैठी हुई है, मेरी छोटी सिस्टर। सो, उसको क्या करूँगा मैं, उसकी मैं photograph जैसे मैंने बताया उन, उनकी photograph क्लिक करूँगा। तो मैं सबसे पहले आपके साथ कैमरा सेटिंग्स बता देता हूँ। मैं जो कैमरा सेटिंग्स रखने वाला हूँ, मैं कैमरा सेटिंग रखूँगा, अपर्चर मैं रखूँगा 2.8, शटर स्पीड रखूँगा मैं 125 पे और आईएसओ रखूँगा मैं 800 पे, और इन्हीं की मैं photograph क्लिक करूँगा अलग अलग एंगल्स में। सो गाइज़, जो photograph है वो क्लिक करते हैं। सो गाइस, अभी जो आप स्क्रीन पे ये photograph देख रहे हैं, ये वाली photograph क्लिक करी गई है, एकदम DIRECT FLASH यूज़ करा गया है इसमें, ठीक है, एकदम स्ट्रेट flash यूज़ किया गया है। सो बेसिकली आप देख रहे हैं कितनी हार्ड लाइट जो है फेस, नोनू के फेस पे आ रही है। तो आप ऐसे DIRECT FLASH हर सिचुएशन पे यूज़ ना करें। बेसिकली मैं भी बहुत कम ही DIRECT FLASH जो यूज़ करता हूँ जब भी मैं किसी पार्टी या wedding में शूट कर रहा होता हूँ। लेकिन स्ट्रीट photography में मैं DIRECT FLASH यूज़ कर लेता हूँ क्योंकि उसमें मैं अपने हिसाब से कंपनसेट कर सकता हूँ जो भी मुझे सिचुएशन मिलती है, या बहुत बार ऐसा होता है मुझे ओवर पावर ही चाहिए होता है। लेकिन मैं एक बेसिक जो बताऊँगा कि photography के लिए ये DIRECT FLASH से इस तरीके की आपको photograph आती है कि एकदम आपकी सब्जेक्ट जो है वो बहुत, मतलब एकदम मैं बोलूँगा कि ब्लोन आउट हो जाता है, बहुत ज़्यादा हार्ड लाइट जो है उसकी फेस पे जाती है। उसके बाद मैंने सेम पावर पे सेकंड photograph क्लिक करी है। ये मैंने एंगल यूज़ किया है अपने आ, मतलब जो flash का वो है 45 डिग्री, सो, अभी आप स्क्रीन पे देख रहे होंगे photograph आ गई होगी। तो ये photograph मैंने 45 डिग्री पे क्लिक करी है अपने flash की, ठीक है, और 45 डिग्री पे मैंने बाउंस किया है अपने flash को, जो लाइट है उसको, ठीक है। इसमें थोड़ी सी लाइट जो है वो सही हुई है, ठीक है, बट ओके ओके इसमें भी हल्का सा हार्ड जो है वो आ रहा है। अब उसके बाद हम नेक्स्ट तरफ चलते हैं 60 डिग्री एंगल पे। तो आप ये देखिए, ये मैंने 60 डिग्री पे क्लिक करी है और इसमें थोड़ा सा और सही हुआ है photograph जो है। और उसके बाद हम जाते हैं अपने लास्ट यानी कि 90 डिग्री एंगल पे, जिसमें हमने अपना जो flash है वो एकदम स्ट्रेट रखा हुआ है, एकदम बाउंस होके आ रही है, जिसमें लाइट वॉल से ऊपर वाली रूफ से आई मीन। ये देखिए, नाउ दिस इज़ परफेक्ट. इसमें ना तो हाईलाइट ज़्यादा है, ना कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है, और ना ऐसा है कि स्किन टोन जो है वो ज़्यादा हाईलाइट हो रहा है। So guys this is the perfect shot जो मुझे लगता है कि हमेशा अपने flash को आप 90 डिग्री में यूज़ कीजिए, क्योंकि जितना लाइट सोर्स आपका वाइड होगा, यानी कि जितना बड़ा होगा आपका लाइट सोर्स डिफ्यूज़ करने का, डिफ्यूज़ मतलब फैलाने का, उतना ही जो लाइट है वो सॉफ्ट होगी और अच्छी लगी आपके फ्रेम्स में। सो गाइस, जो बेसिकली अभी आपने स्क्रीन पे जो photograph देखी, मैं आपको flash में बता देता हूँ। तो सबसे पहले ये जो है ये DIRECT flash है, ये मैंने इस पर DIRECT flash किया। अब मैं इसको हल्का सा ऊपर करता हूँ। This is the 45 degree angle, ये मेंशन है यहाँ पे, आप अगर देख पा रहे हैं तो आ, यहाँ पे मेंशन किया गया है इन एंगल्स को, ठीक है। और उसके बाद ये 45 डिग्री हो गया। उसके बाद यहाँ पे ये, ये हमारा हो गया 60 डिग्री का एंगल, 60 डिग्री पे मैंने ये क्लिक किया है। इसके बाद इसके नीचे जो आता है ये हमारा आ गया 75, this is the 75 degree angle जो मैंने क्लिक करी है photograph. और उसके बाद जो लास्ट है, जो जिसमें मुझे लगा है कि सबसे सही जिसमें परफॉर्मेंस आया है photograph का, this is the 90 degree angle, जिसमें जो लाइट है वो स्ट्रेट गई है ऊपर और टकरा के मेरे सब्जेक्ट के पास आई है, तो डिफ्यूज़ हुई है, डिफ्यूज़ मतलब फैली है वो, तो जिस वजह से जो हार्श लाइट है वो बिल्कुल नहीं आई, एकदम जो सॉफ्ट हो गया है सब कुछ, मतलब उसका जो फेस है ऐसा ही लग रहा है कि एकदम नेचुरल एनवायरनमेंट में क्लिक किया गया है, पता नहीं चल रहा है कि flash यूज़ हुआ है। सो इस तरीके से ये चार एंगल होते हैं जो आप अपने नॉर्मल एक flash में यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज़, मैंने एक tutorial सोचा क्यों ना बनाया जाए आप सबके लिए। सो गाइज़, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, कमेंट सेक्शन में मुझे बताएं मेरी वीडियो कैसी लगी, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching guys.